हेलो फ्रेंड्स तो स्वागत है आपका हमारे आज की इस रेसिपी वीडियो पे। और आज हम आपके लिए बना रहे हैं पोल्ट्री चिकन की रेसिपी। इस रेसिपी को शुरू करने से पहले एक बार प्लीज़ आप इसके ग्रेवी को चेक कर लीजिए। देख सकते हैं, ये जो आज इसकी ग्रेवी बनकर तैयार हुई है, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनी है ये खाने में। और इसके पीसेस को आपको दिखाते हैं हम। देख सकते हैं, ये भी बिल्कुल अच्छे तरीके से पककर तैयार हो चुकी है। तो चलिए अब इसे हम आपको बनाकर दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स, इसे बनाने के लिए हमने चिकन को आज गर्म पानी से छीलकर इसे तैयार किया है और इस पूरे चिकन का वेट पूरा एक केजी है। तो सबसे पहले इसे बनाने के लिए हम एक कढ़ाई को ले रहे हैं और इस कढ़ाई पर हम डालेंगे चार बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल के गर्म होने पर इसमें हम अभी डाल रहे हैं एक चुटकी हींग, दो तीन छोटी इलायची और दो टुकड़ा दालचीनी। कुछ सेकंड्स के बाद इस तेल पर डालेंगे तीन पीस मीडियम आकार के पतले कटे हुए प्याज और इस प्याज को हम लो टू मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट फ्राई करेंगे। प्याज को अच्छे तरीके से फ्राई करने के बाद अब इस फ्राई किए हुए प्याज के साथ में हम सारे चिकन पीसेस को ऐड कर रहे हैं। चिकन पीसेस को डालकर अब इसके ऊपर से हम डालेंगे डेढ़ छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और एक से डेढ़ छोटी चम्मच या अपने स्वाद अनुसार नमक। गैस के फ्लेम को मीडियम रखेंगे और अब इस चिकन को 15 मिनट चम्मच से चलाते हुए हम फ्राई कर लेंगे। 15 मिनट चिकन को फ्राई करने के बाद 50 परसेंट तक तो ये पक चुकी है। वैसे भी पोल्ट्री चिकन जो होती है वो काफ़ी जल्दी पककर तैयार हो जाती है। अब इस चिकन के साथ में दो पीस पके हुए टमाटर को डालेंगे, जिसको कि हमने रफली काट करके रखा है। और टमाटर के मेल्ट होने तक पाँच छः मिनट फिर से इसे टमाटर के साथ में पकाएँगे। पाँच छः मिनट पका लेने पर टमाटर जब पूरी तरह से चिकन के साथ मेल्ट हो चुके हो, तब इस पर हम डालेंगे डेढ़ छोटी चम्मच जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर लेंगे, एक छोटी चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे इसके कलर के लिए, और एक बड़े चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अब इन सारे मसालों को हम चिकन के साथ में आठ से दस मिनट तक मीडियम आंच पर पकाएँगे ताकि हमारे मसाले जो हैं वो भी चिकन के साथ अच्छे से पक सके।
मसालों को हमने चिकन के साथ में बिल्कुल अच्छे से पका लिया है और अब हम इसके ग्रेवी को तैयार करेंगे। ग्रेवी बनाने के लिए हम इस पर लगभग दो ग्लास के करीब गर्म पानी को डाल रहे हैं और अच्छे से मिक्स करके इसे हम दो तीन मिनट के लिए उबाल लेंगे। कुछ देर उबालने के बाद इस पर हम कटे हुए धनिया के पत्तों को डालेंगे। अगर आप गरम मसाला डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, वैसे भी ये काफ़ी स्वादिष्ट बनकर तैयार हो चुकी है, क्योंकि आज इस चिकन को हमने फ्राई करते हुए ही इसे पकाकर तैयार किया है। तो फ्रेंड्स, चिकन की ये रेसिपी आपको अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।